आने वाले SmackDown के एपिसोड में Brock Lesnar करेंगे Roman Rings पर खतरनाग हमला और क्या वज़ा है कि Raw का WWE Champion बनने के बाद भी Brock Lesnar SmackDown में आ रहे हैं जानेंगे यह सब कुछ इसी वीडियो में तो वीडियो को पूरा जरूर देखेगा दोस्तों Day 1 में जब Brock Lesnar ने WWE Title जीता तो सभी फैंस को लगा था कि अब Roman और Brock की Feud खत्म हो चुकी है और Brock अब सिर्फ Monday Night Raw में ही हमें दिखाए देंगे जबकि Roman Rings की Feud Drew McIntyre के साथ शुरू हो जाएगी और Royal Rumble में हमें Roman और McIntyre के बीच Universal Title के लिए मैच देखने को मिलेगा वही Brock Lesnar अपना WWE Title बॉबी लेशली के खिलाफ डिफेंड करेंगे लेकिन WWE में अभी एक पंगा हो गया है जिस वजह से Brock Lesnar को SmackDown में आना पड़ रहा है ऐसा होने का असली कारण है कि Drew McIntyre को neck injury हुई है मतलब वो चोटिल हो चुके है इस neck injury की वजह से वो कुछ समय के लिए WWE में नहीं दिखाए देंगे ऐसे में WWE ने ये फैसला लिया कि वो Brock Lesnar को SmackDown में भेज़ेंगे क्योंकि Drew McIntyre के अलावा SmackDown में Roman Rings को challenge करने के लिए कोई और अच्छा wrestler है भी नहीं जो कि Roman को कड़ी टकर दे सके वहीं अगर Brock SmackDown में नहीं दिखाई देते तो शो में कोई interest ही नहीं लेता क्योंकि Brock की वज़ा से ही सब को पता चला कि Roman इस हफते होने वाले SmackDown में अपना return करने वाले है हर कोई जानना चाहता है कि जब इस बार Brock और Roman आमने सामने होंगे तो क्या होगा Roman Rings का क्या reaction होगा Paul Hammond को Brock Lesnar के साथ देखकर ऐसे में WWE ने Brock Lesnar के free agent होने का फायदा उठाते हुए मौके पे चौका मारा ताकि इस SmackDown में Roman और Brock के बीच कुछ ऐसा हो जिससे WrestleMania 38 में इन दोनों के बीच title versus title match करवाया जा सके और यही वज़ा है कि Brock Lesnar को ये पता होने के बावजूद भी कि उन्हें Royal Rumble में Bobby Lashley का सामना करना है वो Lashley पर अपना focus ना रखते हुए Roman Rings पर अभी भी अपना focus बनाए हुए है जैसा कि Raw में Brock ने कहा था कि आने वाले SmackDown में वो आ रहे हैं और वो Roman को देख लेंगे मतलब Brock ने Roman के SmackDown में Return के बारे में सब को बताते हुए Roman को चेतावनी देने के साथ साथ Roman को धमकी भी दी है और पहले की तरह ही ऐसा एक बार फिर हो सकता है कि Brock Lesnar Roman Rings पर खतरनाक हमला करते हुए दिखाई दे और Roman को कहें कि मैं WWE Champion तो हूँ ही लेकिन मुझे अब Universal Championship भी चाहिए और वो दोनो टाइटल्स को एक साथ अपने हाथों से उठाए इस तरह से Roman और Brock के बीच WrestleMania 38 के लिए Title vs. Title Match का Build Up SmackDown के इस Episode से ही बनना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों क्या आप देखना चाहते हैं Roman Rings vs. Brock Lesnar का Title vs. Title Match रसलमीनिया 38 में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस करे Believe in God and thanks for watching